हेलो किसान साथियों, indiantechnicalfarming चैनल में आज आपका स्वागत है, जहां पर बात होती है केवल और केवल किसान की। मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है।
Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang.
मेरे इस यूट्यूब चैनल का नाम indiantechnicalfarming है और आज मैं आपके लिए खेती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूं। और इस वीडियो में आज मैं आपको पायोनियर पैंतालीस एस बयालीस वैरायटी की कुछ विशेषताएं बताता हूं। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको खेती से जुड़ी सभी जानकारियां प्राप्त हो। अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, कमेंट व चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि अन्य किसानों को खेती से जुड़ी सभी जानकारी प्राप्त हो और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करते हैं पायोनियर पैंतालीस एस बयालीस वैरायटी की कुछ विशेषताओं की। नमस्कार दोस्तों, indiantechnicalfarming चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम ड्यूपॉन्ट पायोनियर के द्वारा विकसित की गई सरसों की बेहतरीन हाइब्रिड वैरायटी पैंतालीस एस बयालीस के बारे में विस्तार से बात करेंगे। दोस्तों, ड्यूपॉन्ट पायोनियर दुनिया के नब्बे देशों में काम करती है और भारत में सन उन्नीस सौ छिहत्तर से बीज अनुसंधान पर काम कर रही है। पिछले 40 वर्षों में इसने अलग अलग फसलों के लिए अच्छी पैदावार देने वाली अनेक प्रकार की संकर किस्में विकसित की है, जिसमें से एक सरसों की हाइब्रिड किस्म पैंतालीस एस बयालीस वैरायटी है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। सबसे पहले बात करते हैं पायोनियर पैंतालीस एस बयालीस की विशेषताओं की। तो इसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता काफ़ी अच्छी है और पाले में भी यह सुरक्षित रह सकती है, यानी जब बर्फ व पाला गिरता है तो दूसरी सरसों के मुकाबले इसमें नुकसान होने की संभावना काफ़ी कम होती है। तना गलन की समस्या भी इसमें काफ़ी कम पाई जाती है। पौधे में फुटाव शुरू से ही अच्छा होता है। फलियों में दानों की संख्या अधिक और दाने बड़े आकार के होते हैं और तेल की मात्रा भी सबसे ज़्यादा इसमें पाई जाती है। मध्यम अवधि के होने के कारण यह 120 से 125 दिनों में पककर तैयार हो जाती है। पौधे की ऊंचाई 160 से 175 सेंटीमीटर होती है। पैदावार की बात करें तो यह 10 से 14 क्विंटल पर एकड़ होती है। वह प्रति एकड़ के हिसाब से यह ज़्यादा उत्पादन देने में यह सक्षम वैरायटी है। तेल की मात्रा इसमें 40 से बयालीस परसेंट होती है, यानी सबसे अधिक तेल की मात्रा इसमें पाई जाती है। तेल की मात्रा बढ़ाने के लिए सरसों में सल्फर का उपयोग करना अत्यंत आवश्यक है। सल्फर के उपयोग से सरसों में तेल की मात्रा बढ़ जाती है। एक एकड़ के लिए एक किलो बीज की मात्रा पर्याप्त रहती है। पंक्ति से पंक्ति की दूरी 30 से 40 सेंटीमीटर और बीज की गहराई 5 से 10 सेंटीमीटर। पौधे की गहराई 3 से 4 सेंटीमीटर ही रखें। नमी के अनुसार ही बीज की गहराई रखनी चाहिए। दो सिंचाइयों में यह वैरायटी पककर तैयार हो जाती है। दोस्तों, इस प्रकार से पायोनियर पैंतालीस एस बयालीस सरसों की वैरायटी काफ़ी अच्छी वैरायटी होती है, क्योंकि विपरीत परिस्थितियों में यह ज़्यादा उत्पादन देने में सक्षम होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर व कमेंट करें और indiantechnicalfarming चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।